कोरोना वारस से जंग लड़ रहे भारत के लिए राहा तब चंद दिन दूर है कोविशिल्ड वैक्सीन की पहली फ्लाइट दिल्ली पहुँच चुकी है इसके पहले वैक्सीन की पहली खेब को पूने इस्थिट सीरम इस्टिटूट ओफ इंडिया से रवाना किया गया भरकर पूड़े एरपोर्ट ले जाए गया यहां से वैक्सीन देश के अलग-अलग हिस्सों में पहुचाई जाएगी आपको बता दें कि 16 जनवरी अनिशनिवार से भारत में वैक्सीन अभ्यान शुरू हो रहा है भारत के पास फिलहाल दो वैक्सीन है जिन्हें एमर्जेंसी यूज की मन्जूरी मिली है पहली स्वदेशी को वैक्सीन दूसरी ऑक्सफ़र्ड आउस्ट्रेजेनिका की कोविशील्ड जिसे पूरम के सीरम इंस्टिटूट आफ इंडिया में निर्वित किया गया है मंगलवार तड़के वैक्सीन को सीरम इंस्टिटूट से सुरक्षा के बीच एयरपोर्ट पहुचाया गया इन ट्रकों में वैक्सीन को रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज बनाय गया था जिसका तापमान तीन डिगरी रखा गया पुड़े एयरपोर्ट से आठ उडानों के जरिये कोविशील्ड वैक्सीन को अलग-अलग जगों पर भेजा जाएगा इस पाइस जेट एयरलाइन के जरिये कोविशील्ड की पहली खेब पुणे से दिल्ली पहुचाए गई वैक्सीन का एयर ट्रांस्पोर्टेशन देख रही कंपनी SB Logistics के MD संदीब भोसले ने बताया कि कुल आठ उडानों के जरिये कोविशील्ड वैक्सीन को देश की 13 लोकेशन्स पर भेजा जाएगा पहली उडान दिल्ली के लिए थी पुड़े की DCP नम्रता पार्टिल के मताबिक वैक्सीन की पहली खेब कड़ी सुरक्षा और सुविधा के साथ रवाना की गई पुलिस ने जोरान सुरक्षा के व्याफ़ा के इंतजाम किये थे किंद सरकार ने फिलहाल कोविशिल्ड की 1.1 करोड डोज खरीदने का ओर्डर दिया है कोविशिल्ड की पहली 10 करोड डोज 200 रुपए प्रती डोज के हिसाब से दी जाएगी मार्केट में इसकी खीमत 1000 रुपए प्रती डोज के हिसाब से रखी गई है Serum Institute of India के CEO अदार पुनावाला ने बताया कि उनकी कमपनी हर महिने 5-6 करोड वैक्सीन की डोज तैयार कर रही है DCGI ने भारत में Serum Institute of India पुने में तैयार की गई Oxford Estrogenica की वैक्सीन को भी शील्ड और भारत बायोटेक की को वैक्सीन के इमर्जेंसी इस्तमाल की मन्जूरी दी है पहले चरण में 3 करोड लोगों को वैक्सीन लगाई जानी है जिन में Health Workers और दूसरे Front Line Workers श्रामिल होंगे इसके लावाज जादा हत्रे वाले लोग यानि बुजर्गों को भी इसमें वैक्सीन लगाई जाएगी पियम मोदी ने सुमबार को ही अलान किया कि 3 करोड फ्रेंट लाइन वर्कर्स को वैक्सीन लगाने का खर्च केंदर सरकार उठाएगी NBT Online की रिपोर्ट